हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं हूं सुदेश और आप देख रहे हैं सेवन सोल्स एजुकेशन। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दरोगा प्रसाद राय की बायोग्राफी के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दरोगा प्रसाद राय जो है बिहार के दसवें चीफ मिनिस्टर थे। दरोगा प्रसाद राय जो है 2 सितंबर 1922 में इनका जन्म हुआ है। 1922 याद रखिएगा डेट। 15 अप्रैल 1981 को इनका देहांत हुआ। ये इंडियन पॉलिटिशियन थे फ्रॉम स्टेट ऑफ बिहार और ये चीफ मिनिस्टर रहे थे 1970 में। ये मुख्यमंत्री बने थे बिहार के और ये 10 महीने के लिए चीफ मिनिस्टर रहे। ये Congress पार्टी से थे और Congress पार्टी जो है माइनॉरिटी में आ गई थी 10 महीने के बाद इन दिसंबर 1970। और फिर Karpoori Thakur जो है इनके बाद जो ग्यारहवें चीफ मिनिस्टर बने वो Karpoori Thakur, जो कि फर्स्ट सोशलिस्ट चीफ मिनिस्टर थे, वो भी जो है कुछ महीनों के लिए सरकार में थे, मतलब मुख्यमंत्री रहे। फिर उनकी सरकार भी गिर गई, उनकी भी मतलब पार्टी भी माइनॉरिटी में आ गई और जनसंघ के सपोर्ट से ये बने थे। ये जो दौर था ये बिहार में जो है ऐसा दौर था जब सरकारें जो है टिकती नहीं थी, कुछ दिन के लिए सरकार बनती थी फिर माइनॉरिटी में आ जाती थी। अब देखते हैं 1990 में जब जनता दल फैमिली पॉलिटिक्स में डोमिनेंट होने लगी तो इनके जो दरोगा प्रसाद राय के बेटे जिनका नाम है चंद्रिका राय, चंद्रिका राय को आप लोग जानते होंगे, ऑल्सो एकम्पनीड लालू प्रसाद यादव। चंद्रिका प्रसाद राय और लालू प्रसाद यादव जो है मिलकर बिहार के पॉलिटिक्स में डोमिनेट करने लगे। चंद्रिका राय जो है ये सेकंड सन है, मतलब दूसरे बेटे हैं दरोगा प्रसाद राय के। पांच बेटे, पांच बेटे में से जो दूसरे बेटे हैं वो है चंद्रिका राय और ये लालू प्रसाद यादव के सपोर्ट से ये लोग सरकार बनाते रहे। दरोगा प्रसाद राय की ग्रैंड डॉटर ऐश्वर्या राय हैं, जिनका शादी Tej Pratap Yadav जो कि लालू प्रसाद यादव के सबसे बड़े बेटे हैं, उनकी शादी 12 मई 2018 को ही। ये न्यूज़ में होंगे क्योंकि अभी ऐश्वर्या राय को Tej Pratap यादव ने तलाक देने के लिए कोर्ट में डॉक्यूमेंट्स सबमिट किए हुए हैं। इन लोग के बीच में झगड़ा चल रहा है। शायद दिसंबर में ऐश्वर्या राय को घर से निकाल दिया था राबड़ी देवी ने। ऐसा भी इल्ज़ाम लगाया था कि उनको खाना वगैरह नहीं दिया जा रहा था।
तो बहुत ही पुरानी हिस्ट्री है लालू प्रसाद यादव और ये ऐश्वर्या राय की फैमिली से। मतलब ऐश्वर्या राय के दादाजी जो थे वो दरोगा प्रसाद राय थे और उनके पिताजी चंद्रिका राय। उन्नीस सौ सत्तावन में देखिए, उन्नीस सौ सत्तावन में जनरल इलेक्शन हुआ और परसा जो है ये सारण ज़िला जो कि छपरा ज़िला भी बोलते हैं उसमें एक ब्लॉक है, वहाँ से एक कंस्टिट्यूएंसी है परसा करके, वहाँ से ये बिहार विधानसभा की सीट जीते थे। ये रहे दरोगा प्रसाद राय और ये उनके बेटे हैं चंद्रिका राय और ये Tej Pratap यादव लालू प्रसाद यादव की बेटे और ये ऐश्वर्या राय दरोगा प्रसाद राय की पोती। ये लालू प्रसाद यादव को भी पॉलिटिक्स में लाने का जो हाथ है, मतलब ये गुरु भाई हैं, इन्होंने ही इनको जो है सपोर्ट किया कैसे पॉलिटिक्स में आना है। तो ये सारा सपोर्ट जो है दरोगा प्रसाद राय के चलते ही, जब दरोगा प्रसाद राय मुख्यमंत्री थे तो ये जो है पटना यूनिवर्सिटी में कॉलेज के नेता हुआ करते थे लालू प्रसाद यादव। तो इस तरह से है। और एक और घटना जो हुई है हाल ही में, जो सिस्टर ऑफ Tej Pratap यादव, मतलब जो ऐश्वर्या राय की बहन है, मतलब अपनी बहन नहीं, चाचा की बेटी, जिनका जिनका नाम है करिश्मा रॉय, ये एक डेंटिस्ट हैं और ये भी जो है ग्रैंड डॉटर पोती हैं दरोगा प्रसाद राय की। इन्होंने आरजेडी ज्वाइन कर लिया है और इनके पिता हैं विधान चंद्र रॉय, जो कि एक बिजनेसमैन हैं और सोशल वर्कर हैं और ये आरजेडी एमएलए चंद्रिका रॉय के भाई हैं, एल्डर ब्रदर हैं, बड़े भाई हैं। और whose daughter Aishwarya Rai is in nasty marital dispute with Tej Pratap Yadav. तो ये था दरोगा प्रसाद राय का पूरा फैमिली हिस्ट्री और दरोगा प्रसाद राय के बारे में जानकारी। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना और इसको सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल को और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, फैला दो। Thank you so much.